हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। तो हम आज डिस्कस करने वाले हैं आपसे BA 1st year के प्रथम सेमेस्टर का जो Sociology का एग्जामिनेशन हो रहा है, तो उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, यानी कि जो आपका पेपर हुआ है वो ऐसे क्वेश्चंस इसमें कुछ आए हुए हैं जो क्वेश्चंस आपके अभी तक सिलेबस में नहीं थे या फिर आपने शायद उस क्वेश्चन पढ़े नहीं होंगे। कुछ सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो मेरे लिए भी शायद नए हैं एंड उस पर थोड़ा सा टाइम देना पड़ रहा है चीज़ों को समझने के लिए। तो आप देख सकते हैं Sociology का पेपर है introduction to basic concept of Sociology। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं तो यही आपका पेपर होने वाला है, चाहे आपकी ये पेपर लिखित भी हो सकता है और ऑब्जेक्टिव भी हो सकता है। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनमें ऑब्जेक्टिव हो रहा है एंड बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनमें सब्जेक्टिव भी हो रहा है। तो आज हम उसी को डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये पेपर आपका है वीर बहादुर पूर्वांचल यूनिवर्सिटी का रिलेट कर रहा है एंड आपके अगर पेपर नहीं हुए हैं तो आपके भी ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर हो सकते हैं। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिए और इन सभी क्वेश्चंस के साथ हम डिस्कस कर रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपके कुछ क्वेश्चंस करवाते हुए आप देख सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं पहला क्वेश्चन आपका है कि समाजशास्त्र सामाजिक भौतिकी है, ऐसा किसने कहा था। तो ये बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत बार आपसे एग्जामिनेशन में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका ऑगस्ट काम्टे। इस तरीके से आप देख सकते हैं और भी क्वेश्चंस आपके सामने यहाँ पर दिख रहे हैं। नेक्स्ट पेज पर आप देख सकते हैं फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन, ये कह रहा है आपसे क्या, निम्नलिखित में से कौन सी एक समुदाय की विशेषता नहीं है। समुदाय की विशेषता नहीं है क्या हो सकता है इसके लिए राइट आंसर। तो इस क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, कई क्षेत्रों में कई छोटे-छोटे स्थानों पर बटा होना, ये एक समुदाय की विशेषता, अ, जो है नहीं है। तो ये आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, इसी तरह से आप सेवन्थ नंबर क्वेश्चन तक यहाँ पर है कि जैसे अपने बड़ों का सम्मान करना क्या है। अगर आपको अपने बड़ों का सम्मान करना है तो ये क्या है, ये सामाजिक मूल्य है, सांस्कृतिक मूल्य है, सांस्कृतिक प्रतिमान है या कानून है। तो ये क्या है, ये बेसिकली एक आपका सांस्कृतिक गुण है जो आपने अपनी संस्कृति से, अपने कल्चर से सीखा है, तो ठीक है, अदरवाइज ये चीज़ क्या है, कोई कंपलसरी नहीं है। इस तरीके से आप देख सकते हैं eighth number, ninth number, tenth, eleventh number questions काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इसमें से कई सारे क्वेश्चंस तो ऐसे हैं जो कि मतलब पहली बार पूछे गए हैं, जैसे कि आप ये देख सकते हैं इलेवंथ नंबर का क्वेश्चन है, ये भी काफ़ी, अ, नया क्वेश्चन है और ये भी नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन भी अपने आप में एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट ट्विस्ट करके पूछा हुआ है। जैसे आप देख सकते हैं वर्ग निर्माण आधारित होता है किस चीज़ पर, आपके ऑप्शंस हैं जन्म के आधार पर, कार्य के आधार पर, समान हितों के आधार पर, या इनमें से कोई भी सही नहीं है। तो देखो वर्ग और वर्ड, वर्ड आप देख सुने होंगे वा और डा के ऊपर जो ये रा रहता है, ये जो होता है ये आधारित होता है कार्य के आधार पर, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा हुआ वर्ग, तो यानी कि ये चीज़ नहीं है। तो इसका जो सबसे बेस्ट आंसर हो सकता है वो हो सकता है ऑप्शन नंबर थर्ड आपका। तो इसी तरह से कई सारे ऐसे क्वेश्चंस, टिपिकल, टिपिकल क्वेश्चंस इसमें पूछे गए हैं। आप लोग अगर कहेंगे, लाइक करेंगे सभी लोग और कमेंट्स करके बताएंगे तो इस सभी का आंसर भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। बट अभी इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चंस मतलब आपका जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है उसको टच करते हुए चलते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन है, थर्टीन नंबर का क्वेश्चन है, फोर्टीन नंबर, फिफ्टीन नंबर, जैसे समाजशास्त्र को माना जाता है। समाजशास्त्र को क्या माना जाता है? तो समाजशास्त्र क्या है? एक सामान्य सा विज्ञान है, सिंपल साइंस है, सामान्य विज्ञान है। आप इसी तरह से देख सकते हैं फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन, किसने प्रत्यक्षवाद की अवधारणा दिया होता? तो आपको पता ही है कि अगस्ट काम्टे ने प्रत्यक्षवाद की अवधारणा दिया हुआ था। इस तरीके से आप देख सकते हैं सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन ये आपके सामने दिख रहा है कि समाजशास्त्र की पद्धतियों में शामिल है क्या आदर्शात्मक पद्धति। आपने अगर पढ़ा होगा पद्धतियों को तो अगर आदर्शात्मक, तुल्यात्मक, सांख्यिकीय, ये सभी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं आदर्शात्मक पद्धति में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर ऑप्शन, उपर्युक्त सभी। इस तरीके से आप देखिए seventeen number, eighteen number, nineteen number आप देख सकते हैं। देखिए सेवनटीन में समुदाय उदाहरण है, किस चीज़ का उदाहरण है? तो समुदाय क्या है? एक जनजातीय समूह का उदाहरण है। तो आपका राइट आंसर हो सकता है आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ। तो इस तरीके से आप देखते चलिए ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि मातृपितृ संबंधी का अभिप्राय निम्नलिखित में से कौन सी नातेदारी से है? तो मातृपितृ इन दोनों से मिलाकर के क्या हो सकता है? माता का वंशक्रम भी हो सकता है, पिता का वंशक्रम भी हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर सी या थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट हो सकता है इस क्वेश्चन के लिए। ऐसे ही आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास 22, 23 नंबर क्वेश्चन, 24 नंबर का क्वेश्चन, 25 नंबर का क्वेश्चन, जैसे कि किसने कहा कि जीवन है ही समाज है, जीव कहा जहाँ जीवन है वहीं समाज है, ऐसा किसने कहा था? ऑप्शन आपके सामने दिख रहे हैं, Auguste Comte, Herbert Spencer, MacIver, Page, confusion. तो इन चारों में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा 25 नंबर क्वेश्चन के लिए? तो ये कहा हुआ था किसने? मैकाइवर ने। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड। इस तरीके से आप देख सकते हैं क्वेश्चंस और भी आपके सामने हैं, 27 नंबर, 28 नंबर, 29 नंबर, 30 नंबर, जैसे कह रहा है कि आपका मानव समाज के विकास की तीन अवस्थाएं जंगलीपन, बर्बरता और सभ्यता को चिन्हित किसने किया हुआ था? 30 नंबर क्वेश्चन। तो क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर? आपके ऑप्शन हैं क्रोबर, डार्विन, स्पेंसर या मॉर्गन। तो देखो इसका जो राइट आंसर है ना वो मैक्सिमम जो है डार्विन का हो सकता है, या फिर मतलब कि मानव के उद्विकास के बारे में, सॉरी ये डार्विन नहीं होगा क्योंकि डार्विन ने जीवन जो है जीवन के उद्विकास के बारे में बताया हुआ था, लेकिन अगर आप समाज के उद्विकास के बारे में बात करोगे तो स्पेंसर ने डार्विन के ही सिद्धांत को बताया हुआ था। तो राइट आंसर आपका option number C maximum time पर इसका हो सकता है। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं 31 नंबर का क्वेश्चन, 32, 33, इसमें कहा हुआ है देख सकते हैं कि जादू विज्ञान की दोगली बहन है, ऐसा किसने कहा हुआ है? आप देख सकते हैं 31 नंबर का क्वेश्चन। तो ऐसा किसने कहा हुआ था? तो जादू के बारे में फ्रेजर ने बात करते हुए ये चीज़ कहा हुआ था कि जादू जो है वो क्या है, विज्ञान की एक दोगली बहन है। इस तरीके से आप देख सकते हैं 33 नंबर का क्वेश्चन, 34, 35, 36, 37 आप देख सकते हैं। इसमें कह रहा है आपसे, जैसे आप 36 नंबर क्वेश्चन लीजिए ले लीजिए, ये काफ़ी नया क्वेश्चन आप देख सकते हैं, वर्सेन टम उपागम से किसका नाम जुड़ा हुआ है। ये बहुत ही मतलब एकदम न्यू क्वेश्चन है एंड बहुत सारे जगहों पर मैंने अभी तक इस क्वेश्चन को देखा नहीं है। तो इसका जो मैक्सिमम केसेस हो सकता है ये उपागम से रिलेटेड, ये जो है इनमें से ये, ये, ये तीनों तो नहीं हो सकते हैं, ज़्यादातर चांसेज हैं आपका इमाइल दुर्खीम के इसका राइट आंसर होने का। इस तरीके से आप देख सकते हैं 38, 39, 40, 41, इस तरीके से आप देखते चलिए क्वेश्चंस का। जैसे कि आप देख सकते हैं 39 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि राष्ट्रगान के प्रति अपेक्षित आदर प्रकट करने के लिए क्या करना आवश्यक है। मतलब राष्ट्रगान के प्रति अगर आपको आदर प्रस्तुत करना है कि हम राष्ट्रगान का सम्मान करते हैं, राष्ट्रगान का आदर करते हैं, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? क्या हो जाएगा? नमन करना हो जाएगा, या उसको गाना हो जाएगा, या आदरपूर्वक खड़े रहना हो जाएगा, या गाना और आदर आदरपूर्वक खड़े रहना। तो इन चारों में आपका राष्ट्रगान के प्रति जो सबसे बेस्ट क्या हो सकता है? तो सबसे बेस्ट हो सकता है सकता है आपका गाना और आदर्शपूर्वक खड़े रहना, यानी कि आदर्शपूर्वक खड़े होकर के आदरपूर्वक हम राष्ट्रगान को अगर गाएं तो वो ज़्यादा बेटर हो सकता है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं फोर्टी, फोर्टी वन नंबर का क्वेश्चन, 42 नंबर का क्वेश्चन जैसे कह रहा है प्रेम विवाह का परंपरागत नाम क्या है। तो इसका परंपरागत नाम आप देखोगे अगर आपने पुराने सीरियल्स या फिर मतलब जो धार्मिक सीरियल्स हैं उनमें देखेंगे तो आप देखेंगे गंधर्व विवाह जो है वो प्रेम विवाह का एक परंपरागत स्वरूप है या नाम कह सकते हैं आप। इस तरीके से आप देख सकते हैं 43 नंबर का क्वेश्चन, 44 नंबर का क्वेश्चन, 45 नंबर का क्वेश्चन। तो ये सारे कुछ इस क्वेश्चन में है। आप लोग कहेंगे अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो इन सभी के आंसर के साथ मैं पूरा प्रॉपर वीडियो शाम तक ही प्रोवाइड करवा दूंगा आप लोगों को, तो ज़रूर कमेंट करके आप लोग बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सोसाइटी पुस्तक के लेखक कौन है। 46 नंबर का क्वेश्चन देख लीजिए। सोसाइटी जो पुस्तक थी उसको किसने लिखा हुआ था? तो अगर आपने हमारी वीडियोस देखी होगी तो आपको पता होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है मैकाइवर और पेज। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपके साथ डिस्कस किया गया है कि सोसाइटी पुस्तक के लेखक कौन है, मैकाइवर और पेज। आगे देख सकते हैं 47 नंबर, 48 नंबर, 49 नंबर। तो इस तरीके से क्वेश्चंस आपके सामने हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मानव समाज, ये एक पुस्तक था, बहुत फेमस पुस्तक था, इसका लेखक कौन थे? तो आपके ऑप्शंस आपके सामने दिख रहे हैं 49 नंबर क्वेश्चन के लिए। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, डेविस हो जाएगा इसका राइट आंसर। इसी तरीके से आप देखते चलिए आपका ऑप्शंस हैं 50 नंबर का ऑप्शन, 51, 52, 53 नंबर का क्वेश्चन। जैसे आपको पता है 51 नंबर क्वेश्चन कह रहा है समाजशास्त्र क्या है, इसके लेखक कौन है। अब इस क्वेश्चन के लिए आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा 51 नंबर क्वेश्चन के लिए, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो इंकल्स है ये मैक्सिमम टाइम पर इसका राइट आंसर हो सकता है 51 नंबर क्वेश्चन के लिए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है 54 नंबर का क्वेश्चन, 55 नंबर, 56 नंबर, 57 नंबर। अब आप देख सकते हैं जो ये 55 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे, और वो कह रहा है आपका इंट्रोडक्शन टू Sociology, ये पुस्तक किसने लिखा हुआ है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड मैक्सिमम बार ये आपसे पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसको लिखने वाले कौन है, गिडिंग्स हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा, गिडिंग्स। इसी तरीके से आपके और भी क्वेश्चंस नीचे आपको दिख रहे हैं। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन 58 नंबर का क्वेश्चन, 59 जैसे कि द सोशियोलॉजिकल जो है इमेजिनेशन, इस पुस्तक को किसने लिखा हुआ था, 59 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए। तो आपके ऑप्शंस हैं Mills, Leach, Morgan and Cooper. तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट मिल्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसी तरीके से आप देखिए 60 नंबर क्वेश्चन आपको दिख रहा है, नीचे आएंगे तो और 61, 62, 63, इनमें से एक क्वेश्चन अगर आप देखना चाहो तो इनमें से आप देख सकते हो 61 नंबर का क्वेश्चन कि यह किसने कहा कि शिक्षा एक व्यापक अर्थ में बचपन से लेकर के प्रौढ़ अवस्था तक सामाजिक नियंत्रण का एक महत्वपूर्ण शासन है। आपके ऑप्शंस हैं बोटामोर, जॉन डीवी, रॉस और महात्मा गांधी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए, आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो जॉन डीवी है ना, ये जॉन डीवी का कथन था। इस तरीके से आप देख सकते हैं 63 नंबर का क्वेश्चन, Sixty four, sixty five, sixty six, sixty seven. आप देखोगे इसमें जो आपका क्वेश्चन दिख रहा है समाजशास्त्र के जनक, ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है तो आपको पता ही है समाजशास्त्र के जनक के बारे में जब भी बात किया जा रहा है तो इसमें आप देखोगे जब जब जनक के बारे में बात करेंगे तो उसमें ज़्यादातर अगस्ट कॉम्टे का नाम आता है। तो राइट आंसर फर्स्ट वाला हो जाएगा अगस्ट कॉम्टे। तो इस तरीके से 67 नंबर तक आपने देखा, 68 नंबर देख लीजिए, 69 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि हिंदू विवाह का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। 69 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, हिंदू विवाह का शाब्दिक अर्थ क्या हो जाएगा? तो हिंदू विवाह का शाब्दिक अर्थ होता है आपका परिग्रहण, यानी कि दूसरे के घर जाना ही परिग्रहण हो गया। 70 नंबर क्वेश्चन, 71 नंबर का क्वेश्चन इसी तरीके से देख सकते हैं 72, 73, 74, 75। जैसे कह रहा है आपका कि संस्कृति का मुख्य वाहक क्या है, तो संस्कृतियाँ कहाँ से चलती हैं? तो संस्कृतियाँ चलती हैं तो वो संस्कृति जो होती है वो एक समाज में चल रही होती है और समाज ही उसका संवाहक होता है, और समाज में कौन होता है? व्यक्ति होता है। तो मतलब इन दोनों में कोई राइट आंसर हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर पॉइंट ऑफ व्यू पे आप समाज ही देखोगे, समाज जो है वही संस्कृति का क्या है, मुख्य वाहक है। और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका व्यक्ति हो सकता है, क्योंकि व्यक्तियों से ही मिलकर के क्या बनता है, समाज बनता है, और समाज संस्कृति को लेकर के चलता है। तो इस तरीके से हमने देखा ये 75 नंबर क्वेश्चन तक हमने सारे क्वेश्चन आपको दिखा दिए हैं। अगर इन क्वेश्चन का एक एक क्वेश्चन का आपको आंसर चाहिए तो प्लीज़ कमेंट में जरूर लिख करके बताइएगा, एंड 100 लाइक्स का कंप्लीट होगा तो हम इस पर आज शाम तक ही आपको आपके लिए इसके आंसर के साथ वीडियो लेकर के जरूर आएंगे। ओके मेरे दोस्त, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक जरूर कीजिए। पहली बार चैनल पे आए हैं please visit the channel, if you think it is available तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you, bye bye.